हेलो फ्रेंड्स आज हम सीखेंगे डबल कोशिय स्टिच बनानी जिसमें हमने यह चेन बनाई हुई है अब हम चेन बनाने के बाद दो चेन स्पेस को स्किप करेंगे थर्ड में हम अपने क्रोशिय होग को लेंगे पहले वरकिंग थेट को लेंगे फिर चेन स्पेस में क्रोशिय होग को लेंगे फिर वरकिंग थेट से हम लेके आएंगे क्रोशिय होग को इससे हमारे तीन लूपस आ जाएंगे इसमें पहले हम दो लूपस को निकालेंगे क्रोशिय होग से फिर दो लूपस को निकालेंगे अगे देखिएगा, यह हमने तीन लूप्स हो गए हमारे जिसमें से दो लूप्स को पहले लिया, फिर दो लूप्स को लिया. इस तरहसे दो-दो लूप्स निकालेंगे तो हमारे यह double crochet stitch कहला ता हुआ तिर नेक्स्ट में लिए, तीन लूप्स आगके, फिर हमने धोग्स निचाला एक साथ, फिर दो लूप्स को एक साथ निकाला, इह देखिये, इसी तरह से आगे लेंगे और इसको पूरा कंपलीट करेंगे, तो दो लूप्स को निकालते जाएंगे, और यह हमारे डबल कोशि स्टिच कहलाती है। दो locks निकले। फिर से बरकिंग फ्रकू थैड को लिया WORK voilà फिर दो दुट वं में लिया है। आई ओर लूप हारई दो भूबो थो लोब समय वररकिंग फैट को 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 क्रोशिय हुग में लेके फिर क्रोशिय हुग को चेन स्पेस में लेंगे फिर वर्किंग ठेट को चेन स्पेस में से लेके निकालेंगे तो तीन लूपस आएंगे हमारे पास तीन लूपस में से पहले दो लूपस को निकालेंगे क्रोशिय हुग से फिर दो लूपस को निकाल में लिया और धीडे धीडे करके अराम से दो लूपस को फिर दो लूपस को इस तरह से निकाल लिया यह हमारी double crochet stitch complete होगी अब हम दो chain बनाएंगे फिर अपने work को टन किया, फिर next में हम लेंगे crochet hook से, फिर उसी तरह procedure को repeat करेंगे पूरा दो-दो loop को लेके निकालेंगे crochet hook से, देखिए दो-पहले निकाले थे, दो अब निकाले, फिर working thread को लिया, next stitch के उपर डाला, फिर दो लूप्स, देन अगेन दो लूप्स, इस तरह से पूरा प्रोसीजर रिपीट करेंगे, हर स्टिच के उपर हम स्टिच बनाएंगे. यह हमारी तैयार हो गई, डबल कोशिय स्टिच, जिसमें 1, 2, 3, 4, यह 4 लाइन्स बनाई हैं हमने, डबल कोशिय स्टिच के. ये डिकी.